नमस्कार आज ऐसा आउसर है जब परजापिता ब्रह्म कुमारी इस्वरी विश्व विद्याले द्वारा जीवन मूलियों पर शिक्षा पर और शिक्षा से नए यूके समवर्धन पर एक बहुती महत्वपून अंतर रास्ट्रिय यह इक का जो आउजन क्या गया है इसमें पूरी दुनिया के लगवग 140 देशों के लोग आज भाग ले रहे हैं मुझे आज इस कान्फरेंस में समलित होते वहे खोशी हो रही है कि ऐसे वक्त पर यह आउजन हो रहा है जब पूरी मानवता गहरे संकट से गुजर रही है कोरोना के महामारी ने पूरी दुनिया को विचलित कियाबा है पूरी दुनिया गहरे संकट का सामना कर रही है और मैं यह समझता हूँ कि आज के समय में आज के इन चड़ों में आज के इन प्रस्तितियों में व्यक्ति के मनोबल को बढ़ाने की ज़रोत है और उस व्यक्ति के अंदर सुरजन चमता हूँ साह सो वो अपना मनोबल बना करके रखे और एक दोसे का सयो करके सय में तरह करके इन प्रस्तितियों का वो मुकाबला कर सके इसकी ज़रोत है और इसकी इस महत्तपूर्ण ज़रोत को आज जो आपका संस्थान पूरे इस आईवजन के माद्यम से उसके प्रति पूरति कर रह है लोगों को समलित हो करके परवेश बना रहा है मैं अब सब के प्रति आपने शुब कामना देता हूं मैं आबारी हूं आपकी संस्था का क्योंकि मैं पिछली बार भी आपकी इस वैश्व विद्या लेके जो आपकी जन जागरीती और शिक्षा की दिशा में अविनाव प्र शक्षा के लिए काम कर रहे हैं वो आपका अभियान है उस अभियान के हिस्थे के रूप में भी हम लोग आप से जुड़ते हैं और इस समय सिक्षा और शिक्षा की माद्यम से नए यूक के निर्मान की जो नए बात अपने कही है इसी बात सई है कि सिक्षा तो किसी भी व् रास्ट बिलकुल जैसे रीड की हड़ी के बिना सरीर का अस्तित्व भेगार हो जाता है, सरीर रहता तो है, लेकिन उसका वो अस्तित्व नहीं रहता है, यह जो शिक्षा है, यह जो तन, मन, और तन, मन को ठिक करने के साथ-साथ, उस अपने विचार को, उस अपने संसकार को, अपनी संस्कृति को आगे बढ़ाना अपनी अंदर की तमाम उर्जा को नए सुरूप में बाहर निकल करके उसको बांटना तो जो ये अभियान है ये अभियान छोटा अभियान नहीं है क्योंकि हमारे देश की जो सिक्षा थी क्योंकि आपके मन में होगा कि हम अभी नए शि शिक्षा नीती को लाकर लाने के पीछे भी मन्सा ये है कि भारत ये जो भारत है वो तक्षशलो और नालंदा जैसे विश्व विद्याले जिस भारत के अंदर रहे हों जब सारी दुनिया का मानेस शिक्षा गरण करने के लिए इन संस्थानों में आता हो वो देश जो प्रिथव्यमसर मानेवा जहां सारी प्रिथवी के लोग आकर के नए सरजन की विधाओं को लेकर के नए ग्यान विग्यान और नसंदान की दिशाओं को लेकर के जाते हों वो देश भारत वो तमाम गुलामी की थपेड़ों ने जिस तरीके से उसकी जड़ों से उसको हटा के लिए कि उस शिक्षा की वो शिक्षा जो पूरे वेशों का अपना परिवार मानती है जो अयम निजहा परवेती गणा लगुचेत साम हुदार चरता नम्तु वसुधैव कुटमकुम जो वसुधा को अपना परिवार मानती है अपना कुटम्ब मानती है ऐसी शिक्षा जो उस कुटम को सर्वे भवन्त सुकी नहां सर्वे संतु निरामयां सर्वे भद्राने पस्चंतु माकर्षित दुख भाग भवेत की बात करती हो कि नहीं जब तक धर्ती पर एक मनुस्य एक प्राने भी दुखी होगा तब तक हम सुक का इसास नहीं कर सकते हैं सब के कल्यान की भावना वाली सिक्षा ग्यान विग्यान और अनुसंधान वाली सिक्षा हर छेत्र में शिकर तक पहुंचने वाली सिक्षा इधर चाहे हो सेना ववतु सेना वो नक्तु सह वीरियम कर बावे की बात करती हो या साथ साथ अपने पुरुशार्ट को आगे बढ़ाने का विश है वो सिक्षा जो संसकार दे वो सिक्षा जो विचार दे वो सिक्षा जो मानों को मानों बनाने की उस अभ्यान में महत भारत और स्रिष्ट भारत एक भारत ऐसा स्रिष्ट भारत जिसमें ज्ञान विज्ञान और अनसंदान हो जिसमें विचार भी हो जिसमें जिवन मुल्य भी हो जिसमें संस्कार भी हो जिसमें संस्कृति भी हो जिसकी प्रकृति भी हो जिसकी प्रकृति भी हो जिसकी प्रकृत खतम हो जाए और स्वार्थों की बाड़ आ जाए तो फिर प्रकृति के साथ समभने होने का कोई विशा ही नहीं है और ये सब कराता है आदमी का जिवन मुल्या उसके संसकार उसके विचार अडल जी कहते थे छोटे मन वाला कभी बड़ा नहीं हो सकता और टूटे तन वाला क अभी खड़ा नहीं हो सकता बड़े बनने के लिए बड़ा विचार चाहिए जो चोटी चोटी चीजों में उल्जा रहेगा चाहिए वो व्यक्ति है वो चाहिए परिवार है चाहिए कोई रस्ट है चाहिए कोई समाज है चोटी चोटी बातों में उल्जे रहने वाला व्य बड़े विचार को आगे बढ़ाने के लिए बड़ा संगर्ष, बड़ा दिल चाहिए, बड़ा मन चाहिए, और बड़ी प्रकरता चाहिए और उसी सीमत तका त्याग और समर्पन चाहिए, तब आद में बढ़ा होता है, और इसलिए हमारा संसकार था, वह हमेशा वंको कि है बिनम्रिता दी है हमारे हमने हमेशे कहा कि बिनम्रिता और प्रकरता दोनों का समय में बहुत जरूरी है और इसलिए जो जो नई वो हमारा अभी मसौदा है वो मसौदा हमारी भारत के इनद्रित होगा ग्ञान विज्ञान अनुसंधान को ले करके आगे बढ़े गा हमारा पीछे का जो ग्ञान है इस gefine में सुस्तुरुत चरक आरेभट बहस करा चाह रहा है यदि मैं बैट करके देखो तो इतने बड़े वग्याने कोई हैं जो सारी धुनिया ने उन पर शोगत किया है तो हमारी जो चीजे हैं हमारी जो थाती है हम उसको संजो करके आगे बढ़ाना चाहेंगे सकारत मकसोच आद 140 से भी अधिक देशों में आपका ये नेटवर्क है निश्चित रूप में हमने सारे वेशों का अपना परवार माना है वो लोग जो वेशों को मार्केट मानते हैं हमने कभी बाजार ने माना वेशों को हमने परवार माना है क्योंकि बाजार में किवल भ्यापार होता है ज तो अकेला चोहरे पर खड़ा नजर आता है लेकिन हमारा जो विचार है पूरी दुनिया में हमने पूरे वैश्व को अपना परिवार माना है परिवार है हमारा यदि सुक में हो तो हम एक हैं दुख में हो तो हम एक हैं हमारा जो विचार हमेशा रहा है कि सुक बांटने से ब शेयते देशों की उस भावना का तो प्रयापत है इतना ही समझने के लिए मैं ये समझता हूँ आज का ये जो आपका सेमिनार हो रहा है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है मैं शुब कमना देना चाहता हूँ जबकि पुरी दुनिया गहरे दुख से ओकर के संकट से ओकर के गुज़र रही है लेकिन ये जो संकट है इन संकट की घड़ियों में हम पूरी ताकत के साथ इन चुनौतियों को हम निश्शित रूप में अपनी उपलब्धियों में भी बदल सकते हैं जब चुनोती आती है और मजबूती के साथ आदमी खड़ा होकर के दिशा देता है लेता है यह उस पे चलता है और नया सरजन करता है तो निश्चित रूप में वही चुनोती उसको अवसरों में तब्दील हो जाती है आज का अवसर भी ऐसे ही है यह चुनोती का हम मिल करके मुकबल करेंगे और इस चुनोती को हम नया वसरों में तब्दील करेंगे मेरे लिए तो यह जो अवसर है निश्चित रूप में मानव संसादन विकास मंत्राले के लिए एक उपलब्दी बन करके आ रहा है जब हम ऑनलाइन सिक्षा को बच्चे बच्चे तक पहुंचा र को हमने सीडिय ऑनलाइन शिक्षा देना सुनिशित किया है मेरा अभी भावक और अध्यापक तोनों मिल करके उसको संजो रहे हैं उसका आगे बढ़ा रहे हैं सोचा भी नहीं होगा कभी किसी ने कि ऐसी एक आएक ऐसी प्रस्थित पैदा हो जाएगी और हिंदोस्तान के ज दिक चात्र चात्र हैं जो कुल अमेरिका की जन संक्या से ज़्यादा हिंदोस्तान पर चात्र चात्र हैं इतनी बड़े परिवार को ऐसे विपरीत प्रस्तियों में भी संभल करके रहना संभल करके रखना और उस परिवार को सकारत मक्सोस के साथ देश के निर्मान में आग सर मेरे विशो भी जाले मेरे आएम मेरे स्कूल नीचे की स्कूल से लेकर के वेवेन संस्थाएं नित नए प्रयोग कर रहे हैं नए अनुसंधान कर रहे हमारे प्रधान मंतिजी ने का था मैं नवयोकों को आवान करना चाहता हूँ कि वो ऐसे अवस्थर पर क्या कर सकते हैं और मुझे इस बात को कहते हुए गर्व मैसूस होता है कि आज हमारे देश के हजारों नव जवानों ने वो घर पर कैद नहीं बैठे वो शोद की प्रयोक शालों में आए और नए नए अविनों प्रयोक करके नए ने अनसंधान किये जो इस देश की प्रगती में बहुत आ अधार शिला बन करके आएगी ऐसा मेरा भरोसा है मैं सबी के प्रति बहुत आबारी हूँ कि आप सब इस उत्सों वाले कारेक्रव में इस संसकार्शंवाले कारेक्रव में इस नए युग निर्मान की परिकलपना वाले इस सेमिनार में इस महत्तपूर्ण उत्सों में हम करें और नए सरजन के साथ एक नए यूग की ऐसे सुरुआत हो जिस यूग के हम कल्पना करते हैं जिस सुखद यूग के हम कल्पना करते हैं उस सुखद यूग का निश्चित रूपे मिल करके एक सुत्रपात हम लोग मिल करके करें मैं आप सभी को एक बार फिर हिर्दर के ग झाल झाल